शहर की ताज़ा खबरें देखने के लिए INBCN News को यूट्यूब पर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें। दिग्रस पुसद बाईपास रोड पर धावड़ा नदी में रविवार 16 अगस्त की सुबह सात बजे एक युवक की तैरती लाश दिखाई देने से परिसर में हड़कंप मच गया था। लाश की शिनाख्त 25 वर्षीय ईसापुर निवासी शेख रहीम के रूप में की गई। घटना का पता चलते ही दिग्रस पुलिस ने घटनास्थल पर पहुंचकर लाश को नदी से निकाला और पंचनामा करने के पश्चात पोस्टमार्टम के लिए दिग्रस के ग्रामीण रुग्णालय में भेज दिया है। मृतक के परिजनों ने दिग्रस पुलिस थाने में मृतक को घातपात से मौत के घाट उतारने की आशंका जताई है। पुलिस थाने में मामला दर्ज किया है। सूत्रों के अनुसार मृतक शेख रहीम शनिवार 15 अगस्त की रात साढ़े आठ बजे भोजन कर घर से बाहर निकला, लेकिन घर पर लौटा नहीं, जिसके बाद परिजनों ने देर रात तक उसकी तलाश की, लेकिन कोई सुराग नहीं मिला था। मालूम हो कि मृतक शेख रहीम के पश्चात परिवार में माता, पिता और तीन बहन है। दिग्रस पुलिस ने आकस्मिक मौत का मामला दर्ज कर लिया है। थानेदार सोनाजी आमले, सहायक पुलिस निरीक्षक विनायक जाधव, मनोज चौहान, ब्रह्मानंद टाले इस मामले की जांच कर रहे हैं।